Yo what's up guys, कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video. तो गाइस आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं gas station simulator. Guys welcome back to dust bowl gas station. तो जैसा कि आप सभी लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसोड में हम लोगों ने एक बहुत बड़ा गैस स्टेशन, पुराना घटिया गैस स्टेशन परचेस करा था ताकि हम लोग एक नया बिजनेस स्टार्ट करें, इसमें से लोगों को बहुत ज़्यादा फ्यूल बेचें और फिर बहुत ज़्यादा अमीर आदमी बन जाए। लेकिन हमारा जो बिजनेस है वो अभी बहुत ज़्यादा लॉस में चल रहा है क्योंकि जो गैस स्टेशन हमने परचेस करा था उसमें थी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम। खैर अभी भी वो प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि इस गैस स्टेशन में बिल्कुल भी फ्यूल नहीं था, तो हमने सबसे पहले एक गाड़ी मंगवा के इसके टैंक में फ्यूल भरवाया, जो आप पीछे टैंक देख पा रहे हो ना इसमें। आ, उसके बाद हुआ क्या कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा मिट्टी थी तो हमने मिट्टी भी साफ करी, फिर आ, लोगों को बुला के उनकी गाड़ी में फ्यूल भरा, थोड़ा बहुत पैसा कमाया और उस पैसे से अपने गैस स्टेशन को पेंट करके थोड़ा बहुत नया कर दिया है। बट प्रॉब्लम ये है कि अभी भी ये ना बहुत ज़्यादा, यार ये देखो मैं कूड़ा मेरे को ना सारा का सारा इसके अंदर डालना पड़ेगा, पूरी सफाई मुझे जल्दी से जल्दी यहाँ पर कर देनी है। हाँ तो मैं ये कह रहा था अपने गैस स्टेशन में ना एक नहीं दो नहीं बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिससे हम पैसा कमा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये देखो यहाँ पर कार वॉश भी है, बट टूटा हुआ है। अगर हम लोग इसे ठीक कर देते हैं तो लोग सिर्फ और सिर्फ फ्यूल भरवाने की बजाय अपनी गाड़ियां यहाँ पर वॉश करवाने के लिए भी आएंगे, तो उसका भी पैसा हमारे ही खाते में आने वाला है। बट बहुत सारा काम करना है, ये सारी मिट्टी हटानी पड़ेगी, सारा कूड़ा मुझे उठा उठा के फेंकना पड़ेगा। ये देख रहे हो पता नहीं ऐसा ऐसा सामान इस गैस स्टेशन में पड़ा हुआ है ना जिसका कोई यूज़ ही नहीं है। देखो ये ये क्या कर रहा है यहाँ पर, ये कैसे कैसी फालतू मशीनें हैं। खैर अभी ना मुझे फालतू काम करने की बजाय ना अपने गैस स्टेशन को ओपन कर देना चाहिए, क्योंकि जब मैं रात में सोने जाता हूं तो मैं गैस स्टेशन को क्लोज्ड कर देता हूं, अदरवाइज यहां पर कस्टमर वगैरह आते रहते हैं तो फिर उनको सीधी सी बात है मैं फ्यूल दे नहीं पाऊंगा क्योंकि मैं तो सो रहा होता हूं, तो गैस स्टेशन का नाम खराब होगा भाई। <laughs> तो अभी फटाफट से लीवर ऑन करते हैं, अपना गैस स्टेशन अब ओपन हो जाएगा। अब जिसकी भी गाड़ी में गैस फ्यूल जो भी कम होगा वो हमारे गैस स्टेशन पर आएगा उसे फिल करवाने के लिए। लास्ट टाइम तो एक पुलिस ऑफिसर आया था और मैंने उसकी गाड़ी में बहुत ज़्यादा फ्यूल डाल दिया था। फिलहाल अभी ना मेरे पास एक पेंटिंग है जो कि मुझे अपने गैस स्टेशन पे लगानी है, और वो क्योंकि गैस स्टेशन की पेंटिंग है बहुत ज़्यादा बढ़िया से यहाँ पर उसे लगाते हैं। अपना नेक्स्ट टास्क है कि अभी ना हमें कुछ शेल्फ्स खरीदने हैं। हाँ तो मैं कह रहा था ना हम लोग बहुत टाइप का बिजनेस यहाँ पर कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक शेल्फ लेते हैं और इसके अंदर हम लोग रखने वाले हैं सॉफ्ट ड्रिंक्स और इसे भी परचेस करते हैं। मीन्स हम लोग ना अपने गैस स्टेशन में थोड़ा बहुत खाने पीने का सामान भी रखेंगे, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। यहाँ से स्नैक्स भी परचेस कर लेता हूँ। तो अभी फटाफट से इन शेल्फ्स को ना, ये वाला जो एरिया है ना ये थोड़ा बहुत खाली है, मुझे यहाँ पर लगा देना चाहिए। आ, अपना शेल्फ्स में जाते हैं, ये रहा, इसको हम लोग रखने वाले हैं यहाँ पर। और साथ ही जो मेरे पास ये दूसरा वाला शेल्फ है इसको भी मैं रखने वाला हूँ इसके एकदम बगल में। आ, बट वेट, मैंने थोड़ा सा ना गलत तरीके से रख दिया, अपने पास अब ज़्यादा स्पेस नहीं है। एक काम करता हूँ, ये जो विंडो है ना इसी के साथ में मैं इसे लगा देता हूँ। बाहर कस्टमर भी आ गए हैं। हेलो सर, कैसे हो आप? आ, आ, आप दाढ़ी वाड़ी कटवाओ यार, एकदम चुटिया लटका रखी है इसने अपनी दाढ़ी में। हाँ सर में भी खुजली हो रही है, नहा के नहीं आया तुमको देख के ही लग रहा है। <laughs> फ़िलहाल इसकी गाड़ी में फ्यूल भरते भाई, मेरा कब फ्यूल भरना है, मैं फालतू नहीं। हाँ तो मैं इसे बूस्ट भी कर सकता हूँ, बट वेट, बस हो गया, फटाफट से निकल लो। ओ, मैंने इसे थोड़ा सा कम फ्यूल दे देगा, ठीक है कोई बात नहीं, थोड़ा कम में थोड़ा अपना पैसा सेव हुआ है। बाकी यहाँ पर सब कुछ हो चुका है, मुझे इसके अंदर अब सामान रखना है। Buy additional parking space via PC. Okay तो हमें थोड़ा बहुत पार्किंग स्पेस भी खरीदना होगा ताकि जिसको अपनी गाड़ी एक्स्ट्रा जगह पर लगानी है वो लगा सके। तो अभी फटाफट से इस जगह को परचेस कर लेते हैं, क्योंकि लोग अगर अपनी कार यहाँ पर पार्क करेंगे तो उसका भी पैसा हमें मिलेगा। Let's go. You can not make a purchase before cleaning the area. Wow, यहाँ पर बहुत ज्यादा सैंड पड़ी हुई है, तो मुझे पहले यहाँ की थोड़ी सफाई करनी पड़ेगी तभी मैं इस जगह को खरीद पाऊंगा। बाकी एक और कस्टमर आ गया है। हेलो कैसे हो, ये लो आपकी गाड़ी में फ्यूल डालता हूँ। ओके तो ये तो आंटी जी हैं, फटाफट से इनकी भी गाड़ी में फ्यूल डाल देते हैं, बस हो गया ना। चलो भाई बहुत तेज तेज फ्यूल भर रहा हूँ मैं। हाँ तो मुझे ना पहले इस जगह से सारी सैंड हटानी होगी। भाई बहुत बड़ा है यार अपना गैस स्टेशन, सारा एरिया जब ये ठीक हो जाएगा ना गाइस, एक बार थोड़ा सा ना सोच के देखो कितना ज़्यादा मस्त हो जाएगा। ये सारी सारी मिट्टी विट्टी यहाँ से जब निकल जाएगी, ये सारा कूड़ा करकट इसके अंदर डालो। कूड़े वाली गाड़ी बुलाऊंगा और ये सारा कूड़ा भी भिजवा दूंगा। बाकी मस्त थोड़ी थोड़ी देर में प्लेन जाते रहता है ऊपर से, शायद आसपास कोई मस्त एयरपोर्ट है। फिलहाल अभी मुझे ढूंढना है रूडी। रूडी अपनी गाड़ी है जिससे मैं साफ सफाई करता हूँ। मैंने लास्ट टाइम उसे कहाँ पर खड़ा करा था मुझे तो याद ही नहीं आ रहा। ओके ओके ओके, तो वो रही पीछे रूडी। ये लड़की है लड़का है पता नहीं, बट ठीक है थोड़ा बहुत रूडी शायद से लड़कियों वाला नाम इसलिए है कॉज हमने साइबर पंक खेली थी तो उसमें भी रूडी करके एक लड़की थी। हाँ फिलहाल इसको जल्दी से अभी मैं वहां पर लेकर चलता हूँ। इसमें फ्यूल कैसे खत्म हो गया यार, हमेशा का हो रखा है यार, इसमें फ्यूल ही खत्म हो जाता है। उतरो, मेरे पास गैस कैन है ना ताकि मैं इसमें फ्यूल डाल पाऊँ। हाँ पड़ा हुआ है भाई अपनी, मेरे पास इतना बड़ा गैस स्टेशन है और मेरी गाड़ियों में फ्यूल नहीं है। वाओ, यहाँ पर एक कस्टमर भी आया हुआ है। मैं थोड़ी देर ना गैस स्टेशन क्लोज कर दे रहा हूँ क्योंकि अभी मुझे अपना काम करना है। इसकी गाड़ी में लास्ट में फ्यूल भर देता हूँ, उसके बाद मैं गैस स्टेशन क्लोज करने जा रहा हूँ। ले भाई फटाफट से, अबे यार दस दस रुपए का फ्यूल भर, निकल यहाँ से, इतना कम फ्यूल भरवा रहे भाई। काम करते करते दोपहर के चार बज चुके हैं और पता भी नहीं चला। फटाफट से गैस स्टेशन को मैं क्लोज कर देता हूँ। लेट्स गो. अभी मुझे रूडी को, रूडी में फ्यूल डालना है, फिर उसे लेकर आना है और यहाँ की सफाई करनी है। ओके तो यहाँ पर डल जाएगा फ्यूल एकदम मस्त तरीके से, फुल हो चुका है फ्यूल मेरे हिसाब से। अभी मुझे इसमें बैठना चाहिए और उसे अभी लेकर चलते हैं सीधा मिट्टी साफ करने के लिए। मैं इसमें बूस्टर भी मार सकता हूँ, बट उससे क्या है कि ये जो पीछे आप देख पा रहे हो ना साइलेंसर, ये गर्म पड़ जाएंगे। ऑल राइट, तो फटाफट यहाँ से मिट्टी उठाते हैं और सामने वो जो गड्ढा है ना, मुझे सारी मिट्टी उसमें ले जाके डालनी है। ओके ओके ओके, तो हम लोग इस डिग तक पहुंच चुके हैं। अभी मुझे फटाफट से इसको नीचे करना होगा ताकि सारी मिट्टी आ, नीचे चले जाए। ओके तो अभी फटाफट से सारी मिट्टी हम लोग यहाँ पर डाल देते हैं और जल्दी से अपनी रूडी को पीछे लेकर चलते हैं, वो भी बूस्टर के साथ। हाँ बूस्टर में क्या है ना, गाड़ी खराब ना हो जाए। ओ वेट, ये बहुत ज़्यादा गर्म हो चुकी है, रुक जाओ, मुझे इसे ठंडा करना होगा। ओ नहीं नहीं नहीं, आराम से आराम से भाई, इतनी जल्दबाजी नहीं। अब फटाफट से सारी मिट्टी यहाँ से उठा लेते हैं, इसे भी लेके चलते हैं। भाई साहब इसका ना बहुत छोटा टैंक है यार फ्यूल का, बात बात पे फ्यूल ही खत्म हो जाता है। फिलहाल अभी जल्दी से इसमें मैंने एक कैन और डाला है, फटाफट से बैठते हैं इसमें और दोबारा से भी मुझे चल के डस्ट उठानी है। वैसे भी मैं इस काम में थोड़ा बहुत फास्ट हो चुका हूँ, मतलब कि जब भी हमें मिट्टी उठानी है ना, बस अपनी गाड़ी एकदम स्टिल एक ही पोजीशन में, मतलब जल्दी से ब्रेक मारनी होती है, फिर फटाफट से मुझे बैक लेना है, गाड़ी रोटेट करनी है और अभी फटाफट से मुझे बूस्ट मारना है ताकि अपनी जो गाड़ी है जल्दी जल्दी वहां पहुंचे। देन अपना इसको रिलीज करना है और ब्रेक मार के सारी मिट्टी इसके अंदर गिरा देनी है। अरे रुक जा, आ, लेट्स गो। यार वो जो बच्चा है ना गाइस, यहाँ पर फिर से परेशान करने के लिए आ चुका है मुझे। मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि आखिरकार मैं इसे भगा कैसे सकता हूँ। भाई ये देखो, हाँ, आ, यार ये क्या है, मैं इसको मार नहीं सकता क्या किसी चीज़ से? ये हरकतें कर रहा है यहाँ पे। वो देखो भाई फालतू में हरकतें करके वापस भाग के चला गया, पता नहीं अलग ही कार्टून है ये भी। यार उसने ना स्प्रे करके या फिर पता नहीं शायद यहाँ पे टॉयलेट करा, ये वाली दीवार उसने पूरी की पूरी गंदी कर दिया है और ये इससे साफ भी नहीं हो रही है। शायद मुझे उस पर दोबारा से पेंट ही करना होगा। यहाँ पर यूएफओ बनाकर गया है, अलग ही शरारती बच्चा। गन वन मिल गई ना उसके सीधा ठोक ही डालूंगा अगली बारी में। फिलहाल इसका भी फ्यूल खत्म हो चुका है, इसे भी भरना है मुझे। ओके तो बस यहाँ पर ये थोड़ी सी सैंड और बची है और काम करते करते ना सच्ची में कुछ ज्यादा ही रात हो गई है। फटाफट से अभी अपने इस रूडी को मोड़ते हैं और एकदम मस्त बूस्ट मार के मैं इसे लेकर चलता हूँ उस गड्ढे पे। बाकी और इसका साइलेंसर ना भी पूरा गल के ही निकल जाएगा जितना ही गर्म हो रखा है। इसे कूल डाउन कर देता हूँ, थोड़ा कम स्पीड में चला लेते हैं, वो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। हाँ लेट्स गो। फटाफट से भी यहाँ पर रखते हैं और सारी मिट्टी इस गड्ढे में डाल देते हैं। तो शुक्र है पता नहीं गड्ढा कितना ज़्यादा बड़ा है, जितनी मिट्टी डाल रहा हूँ सारी इसके अंदर जाए जा रही है। काम खत्म हो गया और अभी मैं इस पार्किंग लॉट को खरीद सकता हूँ। कितनी ज़्यादा खुशी हो रही है। हम लोग अपनी गैस स्टेशन को धीरे धीरे एकदम मस्त एक्सटेंड करते जा रहे हैं। लेट्स गो। फिलहाल यहाँ पर भी थोड़ी बहुत मिट्टी है बट मैं इसे बाद में हटाऊंगा जब मैं ये कार वॉश वाला एरिया repair करूंगा ना, क्योंकि अभी कार वॉश एरिया वाले मतलब इस एरिया को repair करने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए होगा शायद से। तो अभी फटाफट से हम लोग चलते हैं अंदर और मुझे अभी इस पार्किंग लॉट को परचेस करना है। ऑल राइट, तो अभी मैंने इस जगह को परचेस कर लिया है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ तीन ही कार पार्क हो पाएगी, मतलब ये जो बाकी एरिया है ये धीरे धीरे करके अपग्रेड होगा। भाई ये, ये भी सही है, मुझे लग रहा था कि पूरा एरिया आ जाएगा। मैं खाली पीले में पूरे के पूरे एरिया की सफाई कर रहा था, बट ठीक है यार, वो आगे चल के काम आएगी ना, ऐसी बात तो नहीं है कि वेस्ट हो गया। बाकी यहाँ पर एक कुछ गंद पड़ा है, इसे उठाकर सीधा मैं फेंकने वाला हूँ सामने उस डब्बे में। ओ पारी हो गया। <laughs> अपना नेक्स्ट टास्क है answer the call from the uncle. Okay, पता नहीं कौन से अंकल का फोन आ रहा है, मैं आ रहा हूँ, वेट, कॉल उठाते हैं।
Hello.
Hello,
I see the business is doing well.
हाँ अभी तो ठीक चल रहा है चाचा,
I'm calling to congratulate you on successfully getting it off the ground.
चुप रहा, हमेशा का है इसका। बाकी मैं समझ गया हूँ।
But you can't run a business on fuel alone.
Your shelves, हाँ हाँ हाँ, wait wait,
I've had a few of my people deliver some extra stock for those empty shelves of yours.
Okay
Time to talk money.
इसने शायद से हमारी shop पे सामान भिजवाया क्या?
You now owe me.
आ, मुझे चल के ओ वेट ये देखो। भाई ये बिज़नेस में हमें Support कर रहे हैं अंकल। इसने हमारी शॉप पे जो शेल्फ्स हमने लगाए थे ना यहाँ पर कुछ बिस्किट्स हैं कुछ कैंडीज हैं और ये कुछ चिप्स के पैकेट हैं, यहाँ पर भी कुछ अलग टाइप के कुकीज़ हैं, बहुत सारी ड्रिंक्स वगैरह भी भिजवा दिया है। अब बस नेक्स्ट डे कस्टमर आए, मैं गैस स्टेशन ओपन करना है, फिर तो ये सब भी बिकेगा। ये भी मस्त पैसों का सोर्स है, गैस स्टेशन से फ्यूल बेचेंगे यहाँ पर। बाकी यार मुझे ना फ्यूल रिफिल करवाना है, क्योंकि मैं नहीं चाहता कल हम गैस स्टेशन ओपन करें, कस्टमर्स आए तो फिर हमारे पास फ्यूल ही ना हो। तो अभी फटाफट से हम लोग रीफिलिंग करवा लेते हैं, डिलीवरी, फ्यूल सप्लाई, और मुझे इस टाइम पर चाहिए होगा सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड लीटर, और इसको हम लोग कर देते हैं ऑर्डर। टू डॉलर लगे हैं सिर्फ और सिर्फ। बाकी मुझे यहाँ पर और जो डिलीवरी करवानी है, कूड़ा तो अपने पास है नहीं, तो कूड़े वाली गाड़ी की भी जरूरत नहीं है। हम्म तो अभी ना मैं फटाफट से बाहर चल के देखता हूँ कि आखिरकार वो जो गाड़ी है वो देखो वहां से आ रही है। थ्री हंड्रेड मीटर शायद से वो हमारे से दूर है। मुझे ना अभी अपना गैस स्टेशन ओपन कर देना चाहिए, ताकि जो थोड़ा बहुत सामान हमने रखा है ना ये बिकना स्टार्ट हो। Let's go, ये मैंने कर दिया ओपन। कार वगैरह भी पार्क यहाँ पर होगी। फिलहाल सामने वाली जो गाड़ी है वो आती है। जब तक मैं काम करता हूँ ना गैस स्टेशन में पेंट कर लेता हूँ, या फिर ये जो फालतू के यहाँ पर प्लैंक्स वगैरह रखे हुए हैं ना, इसको मैं यहाँ से हटा के ज़मीन पे फेंकता हूँ, क्योंकि यार ये सब कुछ फालतू और इससे जगह गंदी होती है। अपने गैस स्टेशन पे यार सच्ची में बहुत ज़्यादा ही कूड़ा जमा हो रखा है। बाकी ये गाड़ी लेकर आ गया है। आ, अकेले काम करता नहीं, जब ये पाइप कनेक्ट करेगा तो मुझे ये वाला लीवर ऑन करना होगा, तो आ जाए जल्दी से, फिर मैं करता हूँ। बाकी यहाँ बहुत सारा कूड़ा इकट्ठा हो चुका है, और कूड़ा इकट्ठा करने के लिए ना मेरे पास ये बास्केट रहती है, मैं चाहूँ तो ये सब कुछ एक ही बार में इसके अंदर डाल सकता हूँ, और जैसे ये पूरी फिल हो जाएगी ना तो ये ऑटोमेटिकली ज़मीन पे गिर जाएगी, और मैं इसको उठा के एक ही बार में इसके इस तरीके से तो यार बहुत जल्दी जल्दी मैं पूरे गैस स्टेशन की सफाई कर दूंगा। बाकी अंकल जल्दी से पाइप लगाओ यार, फ्यूल भरो, क्योंकि मेरे हिसाब से कस्टमर आते ही होंगे। बाकी मुझे एक मेल आया है, let's go, इसे फटाफट से मैं ऑन करता हूँ। वेट मैं कर रहा हूँ। ओके ऑन हो गया। फटाफट से सारा का सारा फ्यूल जो है भरना स्टार्ट हो गया। बाकी अपनी शॉप पे कस्टमर आ चुके हैं। भाई साहब ऐसा लग रहा है पुरानी वाली रेंज रोवर लेकर आया भाई। नहीं ये रेंज रोवर नहीं, थोड़ी सी अलग ऐसी हुई है। हाँ फटाफट से मैं इसको उठा, मैं मैं फ्यूल, हेलो यार मुझे ये नहीं समझ आ रहा है कि मैं आखिर इसको उठा क्यों नहीं पा रहा हूँ। बाकी अपनी शॉप पे एक बंदा और आया है। हेलो आंटी जी, ओह सॉरी ये तो शायद छोटी सी लग रही है, बट हाँ यहाँ पर जो पार्क करा है ना इसके मुझे पैसे चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि ये मेरी पार्किंग है। तीन गाड़ियाँ एक बार में यहाँ पर पार्क हो सकती है। तो मैं यही कह रहा था, मुझे ना सिर्फ इतना एरिया साफ करना था, मैंने पूरी की पूरी पार्किंग स्पेस साफ कर डाली। बाकी शायद से ही अंदर पेमेंट करने ही आ रही है पार्किंग की। भाई पैसा फुल फुल होने वाला। ओ तेरी दूसरी गाड़ी, भाई यहाँ तो धड़ा इधर कस्टमर आ रहे हैं। यहाँ पर एक और लड़की आ गई, ये भी ठीक है भाई, अपने पास तो ये पार्किंग वाला बिजनेस ज़्यादा बढ़िया है। कूड़ा फेंकने आई है, मेरे को पैसे चाहिए।
पैसे ऑटोमेटिकली पे हो गए क्या? पेटीएम कर दिया क्या? बार कोड तो मैंने लगाया नहीं है। <laughs> ये लगी है भाई। आ, कुछ सामान वामान खरीद लो, इसको दे सकता हूँ क्या मैं? ये ले, इसको फेंक के मार सकता हूँ मैं, दे नहीं सकता, मैं वापस रख रहा हूँ भाई, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तीन तीन गाड़ियाँ यहाँ पर पार्क होने के लिए आ गई है। ये आंटी जी हमारी दुकान पे सिर्फ कूड़ा फेंकने आई थी शायद से। गाड़ी लाके इसने पार्क करी, अंदर जाके इसने कूड़ा फेंका और वापस चली गई। शायद से ये भी वही करने आई है। कुछ सामान वामान भी खरीद लो भाई। हम्म तो ये भी अपनी गाड़ी लेकर यहाँ से जा चुकी है। बाकी अभी मुझे इसकी गाड़ी में फटाफट से ना फ्यूल भर देना है। ओ भाई साहब, ये तो लग रहा है कहीं लॉन्ग ड्राइव पे जा रहा है, बहुत ज़्यादा ही फ्यूल भर दिया मैंने इसकी गाड़ी में। ठीक है, मेरे को पैसे भी तो इसने आखिर उतने ही दिए हैं। बाकी यहाँ यहाँ ये इतना, अरे ये देखो, अगर हम लोग कूड़ा साफ नहीं करते हैं ना तो यहाँ पर इस तरीके से ये मक्खियाँ उड़ने लग जाएगी। भाई ये गेम सच्ची में कुछ ज़्यादा ही रियलिस्टिक होता जा रहा है धीरे धीरे। हाँ तो फटाफट से ये सारा कूड़ा मैं इसके अंदर ला के फेंकता हूँ। ये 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 देखो, ये लोग जो कूड़ा फेंक के जा रहे हैं ना, इससे गंदगी हमें जो हवा में उड़ रही है नजर आ रही है। तो हमें ये चीज़ की भी पूरी क्लीनिंग रखनी है अपने gas station के अंदर। बाकी यहाँ पर पता नहीं यार ये लड़का क्या ही लिखता जा रहा है। हाँ मुझे यहाँ पर पीछे वाली वॉल पे भी पेंटिंग स्टार्ट कर देनी चाहिए, रुक जाओ। मुझे व्हाइट कलर करना है यहाँ पर अंदर, तो व्हाइट कलर सिलेक्ट करते हैं और फटाफट से मुझे बस यहाँ पर ऐसे पेंट करते जाना है। ओके तो धीरे धीरे करके अपनी वॉल पूरी पेंट हो चुकी है। ये वाली वॉल भी फटाफट से पेंट करते हैं। ओके शायद से अपनी शॉप पे जो कस्टमर आए ये कुछ खरीदना चाह रहा है। इसने यहाँ से सामान उठाया, यहाँ से ड्रिंक उठा ली। लाओ लाओ सर सर सर, मैं पेंट बाद में करूंगा, वैसे मैंने थोड़ा बहुत पेंट यहाँ पर कर दिया है। पैसे आ, कितने पैसे दे दो। अबे पैसे कैसे लूं मैं इससे? ओ तो अभी मुझे यहाँ से वो सारा का सारा सामान ना पहले सिलेक्ट करना है जो इसने खरीदा है मुझसे। ठीक है तो अभी फटाफट से चेक करते हैं इसने क्या क्या यहाँ पर रखा है। ये आ गया अपना कैन, डाल दिया। आ क्या हुआ कैन, मेरे को समझ नहीं आ रहा है किस तरीके से करना है। ये भी डाला। ओ वेट, अब मैं समझा, यहाँ पर सारा का सारा सामान स्कैन होगा फिर इसके अंदर जाएगा। ठीक है तो मुझे इसी तरीके से ये सब भी स्कैन करना था। और कुछ है ला, ये भी मैं स्कैन करवाऊँ। भाई कितना सही सिस्टम है यार ये वाला, मतलब पूरी रियल शॉप वाली फील आ रही है भाई। रुक जाओ, सब कुछ स्कैन कर करके डालते हैं भाई। दो तीन प्रोडक्ट हैं जो कि स्कैन नहीं हुए, शायद वो मेरे लॉस में जाएंगे। अरे बस भाई कितना सामान ले जा रहा है तू मेरी दुकान से, शॉपिंग मॉल थोड़ी है कोई। अरे अब तो मैं बोर हो गया। हाँ ठीक है, ओ भाई two hundred dollar, thank you so much. आपके ऐसे कस्टमर आ जाए ना, एक कस्टमर में मैं दुकान बंद करके घर चले जाऊंगा। बाकी ठीक है ओके। तो सामने से ये आंटी जी आई हैं, फटाफट से इनकी भी गाड़ी में फ्यूल डालते हैं। भाई मजा बहुत आ रहा है इस गैस स्टेशन को चलाने में। कोई अ, एक एक बूंद ज़्यादा चला गया, पर छोड़ तू पैसे उतने ही दे दे।
How much do I owe you?
<laughs> ठीक है, इसने भी कुछ सामान खरीदा। अरे यार कुछ ज़्यादा कस्टमर आ रहे हैं भाई, मुझे जगह पेंट करनी है, फिर आना यार तुम। लाओ सर बताओ क्या क्या आपने खरीदा है, मैं इसे फटाफट से स्कैन करूँ। हाँ जल्दी जल्दी जल्दी, अभी मैं फास्ट हो गया उसमें। ये स्कैन करा, डाला इसके अंदर, स्कैन करा, डाला। और मैं ना गाइस अगर कोई चीज़ देखो गंदी है ना तो मैं उसको शायद से ऐसे साफ भी कर सकता हूँ इसके नीचे। वाह कितना सही है ये लो, स्कैन डन, स्कैन आंदे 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 आंदे, ये स्कैन अंदर। भाई बहुत ज्यादा सामान बिकता है हाईवे पे मेरे को लग रहा है। वैसे मैं ना इतनी देर डाउट में था, अबे दांत तो अंदर कर ले <laughs> ये देखना है इसको। हाँ तो मैं इतनी देर से ना डाउट में था आखिर लोग इतना ज्यादा सामान क्यों खरीद रहे हैं। बट अब मुझे समझ आया, अगर आप भी कभी हाईवे पे ऐसे लॉन्ग ट्रिप पे जाते हो तो ऐसे दस दस चिप्स के पैकेट, ऐसे दो दो लीटर वाली कोल्ड ड्रिंक, तो ये चलता है भाई हाईवे पे, ये फ़ायदा है शॉप होने का, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में सामान बिकता है। बाकी मेरे को किसी का फ़ोन आ रहा है और शॉप पे कस्टमर आया है, सॉरी कस्टमर आई है, बट एक कार पार्क वाली है।
Hey, punk.
वो
Where's our goddamn money?
ये क्या है? अबे ये सिमुलेटर गेम है, कुछ ज्यादा ही रियल लाइफ सिमुलेटर नहीं हो गया ये? अपनी शॉप, अपनी गैस स्टेशन पे कुछ गुंडे आए हैं लग रहा है। नॉर्मली सिमुलेटर गेम में ये सब नहीं होता यार, ये क्या चल रहा है? मैं तो बेहोश हूं ना वहां पे, ये कोई और आ रहा है शायद गाड़ी से। भाई मजा आने वाला है इसमें बहुत ज्यादा सही में। ये थोड़ा स्टोरी मोड जा रहा है अभी। कोई बिजनेसमैन लग रहा है बहुत ज्यादा बड़ा कोट पैंट में। ओके ये कौन है भाई? क्या है ये? ऑल राइट, ओ भाई फुल माफिया लुक आ रही है लग रहा है। कोई बहुत ज्यादा
Wake up, Sam. You've got a gas station to run.
आ, कोई बहुत ज्यादा अमीर बंदा लग रहा है मुझे, पता नहीं क्यों, बट सीन मुझे नहीं समझ आया क्या था। हम बेहोश थे यहाँ पे, मुक्का वुक्का मारा किसी ने, फिर कोई बहुत बड़ा बंदा आया, वो हमें देख के चला गया। मैं मैं मारूंगा भाई, ये क्या चल रहा है? मैं फोन उठाता हूँ, वेट।
Hey, nephew. Back on your feet?
ठीक है, thank you वैसे थोड़ी बहुत मेरी हेल्प करने के लिए। अरे मैं भर रहा हूँ, कहाँ जा रही? अबे यार एक मिनट आ रहा था ना, फोन पे बात चल रही थी मेरी उधर। ये आई गाड़ी रखी, इसने फ्यूल भी नहीं भरवाया। निकल यहाँ से, छोड़, मेरे को भरना भी नहीं है। वापस ले आ, चल छोड़ जा। <laughs> वापस नहीं ला रही। हाँ तो अभी ना कोई डिलीवरी की उसने बात करी है मेरे से, शायद उसे कुछ भिजवाना है, और वो कह रहा है कि तुम लोन भी ले सकते हो अभी तो। तो लोन तो मैं परचेज कर लूँगा, बट वो जो सामान वो भिजवाएगा ना उसके लिए कह रहा है कि तुम्हारे पास एक वेयर हाउस होना चाहिए। मेरे पास वेयर हाउस तो है बट ये ना टूटा हुआ है, तो मुझे शायद से इसे repair करना होगा। यहाँ पर गेट खुलता है क्या? नहीं, मुझे पता नहीं कैसे इस वेयर हाउस को repair करना होगा। बाकी यार सही में वो गुंडा जो आया था ना, बड़ा ही डेंजरस था यार, मार के गया बहुत बुरे वाला। एक गाड़ी यहाँ पर और आई है, पार्किंग के लिए लाया, किस लिए लाया है? कार वॉश भाई, सब्जी खराब है। अबे अच्छा ये पार्किंग करी थी इसने गाड़ी, अब लेकर जा रहा है भाई, बहुत सही बहुत सही। बाकी मुझे यहाँ पर थोड़े बहुत सब पेंट कर रहा था, पेंटिंग कंप्लीट करते हैं। ओके तो अभी मैंने अपनी गैस स्टेशन को पूरा का पूरा अंदर से भी पेंट कर दिया है। बाकी इधर देखो गाइस, एक टॉयलेट का बोर्ड लगा हुआ है, यानी लेफ्ट साइड में ये जो आप जगह देख पा रहे हो ना, ये शायद पहले एक टॉयलेट थी बट अभी टूट चुकी है। लेकिन अगर मैं इसे repair करता हूँ ना तो शायद जो लोग अपनी गैस स्टेशन पे थोड़ी देर के लिए भी आएंगे तो वो इन सब चीज़ों का यूज़ करेंगे, और जब वो टॉयलेट वगैरह जाएंगे तो उसके भी हमें थोड़े बहुत पैसे वैसे मिलने वाले हैं। बाकी पेंटिंग के टाइम पर यहाँ पर थोड़ा बहुत पेंट नीचे गिर गया था तो मुझे ये भी सफाई करना होगा। भाई सही में इस गेम में फुल फुल काम करना पड़ता है शायद, जितना रियल गैस स्टेशन में भी करना होता होगा। बट हाँ वहाँ पर थोड़ा अलग स्ट्रेस रहता है। थोड़ी बहुत मिट्टी आ गई है, लोग अपना अंदर बाहर करते हैं ना, ये देखो गंदे पैर से कोई आया होगा तो पूरी मिट्टी आ गई है। तो ये सब काम अपना डेली वाला है जो कि मुझे करते रहना है। बाकी हाँ मैं एक चीज़ ये कह रहा था कि अभी ना हमें बहुत सारे चैलेंजेस अपग्रेड कर रहे हैं। मतलब उसने कहा था ना आपको वेयर हाउस अपग्रेड करना होगा, तो उसके लिए शायद मुझे पूरा का पूरा गैस स्टेशन एक बार अपग्रेड करना है। और गैस स्टेशन अपग्रेड करने के लिए मुझे ना ये फर्स्ट टास्क है अपना आउटडोर डेकोरेशन का सामान मुझे खरीदना है। तो यहाँ से फटाफट से आउटडोर डेकोरेशन के लिए चलते हैं। क्या क्या हो सकता है मुझे देखना होगा। हाँ तो ये जो आप देख पा रहे हो ना, हम लोग ये टेबल ले सकते हैं जो कि ट्वेंटी बॉक्स का, ये मैं परचेज कर लिया है। और क्या हो सकता है, इसके साथ में एक चेयर है, ये भी परचेस कर लेते हैं। और क्या क्या है, साथ में एक टेबल है, टेबल नहीं एक बेंच है, ये भी ले लेते हैं। बहुत सारी चीजें हैं जो कि मैं इसमें से खरीद सकता हूँ। एक ये एलईडी डिस्प्ले है, जैसे ही अपना हम गैस स्टेशन क्लोज करेंगे तो यहाँ पर भी ये जो एलईडी डिस्प्ले है इसमें क्लोज लिख कर आ जाएगा। हम्म, मेरे पास पैसे खत्म हो चुके हैं। अभी मुझे शायद से वो जो कह रहा था ना कि तुम लोन ले सकते हो, मुझे वो लोन लेना पड़ेगा, वो भी इंपॉर्टेंट है। ओके तो अपना गैस स्टेशन मैंने अपग्रेड कर लिया है। और एक बारी आप लोग यहाँ पर फाइनल लुक देख लो। अरे यार बाहर थोड़ा सा पेंट रह गया है, मैंने शायद इस पे पहले पेंट नहीं करा था क्या? आ, गंदे लग रहे हैं, मैं इस पे पेंट कर देता हूँ, एक मिनट लगेगा। तो ये भी अभी फटाफट से पेंट हो चुका है और अभी अपना गैस स्टेशन बहुत ज़्यादा बढ़िया लगने वाला है। फुल वाइट पेंट हो गया है, फाइनली गैस स्टेशन हो गया complete. Find a way to enter the warehouse and it's, मैंने कहा था ना जैसे हम लोग इसे अपग्रेड करेंगे, ये देखो एक चीज देखो, पहले अपना गैस स्टेशन यहीं तक था, बट जैसे मैंने इसे अपग्रेड करा यहाँ पर एक्स्ट्रा जगह आ चुकी है। ये वाली जितनी भी जगह है सारी एक्स्ट्रा है। मैं यहाँ पर भी पेंटिंग कर सकता हूँ, बट अभी मैं पेंट नहीं करूंगा, ये वाली वॉल पे करते हैं, उसके बाद वेयर हाउस के अंदर चलते हैं। हाँ तो अभी ना गाइस फटाफट से हम लोग चलते हैं सीधा वेयर हाउस के अंदर। पीछे से मैंने की उठा लिया है और शायद वो जो की है वो यहीं पर लगने वाली है। ओ वेट, यहाँ पर अंदर इसको खोलने का लीवर तो है, बट मैं अंदर जाऊँगा कहाँ से? यहाँ से जा सकता हूँ क्या? यहाँ पर एक लेडर लगी है, शायद इसके ऊपर मैं चढ़ के वेयर हाउस के ऊपर आ जाऊँ। बट वेयर हाउस ऊपर से पूरा का पूरा कवर्ड है, जो कि अपने लिए अच्छी बात है। यहाँ पर भी एक गेट है, हाँ आई थिंक ये वाला गेट खुल जाएगा और ये हम लोग आ चुके हैं अंदर और मुझे इस लीवर के थ्रू इसको खोल देना है। Keep your warehouse gates close, otherwise someone may steal from. भाई ये इतना मत करो यार, मुझे हमेशा इसका गेट बंद रखना है वरना कोई भी हमारा ये सामान चुरा सकता है। भाई यहाँ पर तो बहुत कुछ है, एक बार ध्यान से देखो कितना सारा सामान है यहाँ पे। अपना नेक्स्ट टास्क है remove the hay stacks to make the warehouse operational again. Okay तो मुझे सारी की सारी चीजें जो यहाँ से रिमूव करनी है। क्या मैं इसको इसमें नहीं, मेरे को इसे ना उठा के बाहर ही फेंकना होगा बहुत ज़्यादा दूर। आ, मैं इसको किसी चीज़ में, ओह वेट, इसी के अंदर डालते हैं। ये सारा का सारा आई थिंक बिक जाएगा, नहीं बिकेगा तो नहीं, कूड़े में ही जाएगा। ओके तो सारा का सारा हे स्टैक्स मैंने ले जाकर इन गार्बेज कैन में डाल दिया है। आ, रिमूव ये वाला टास्क अपना हो चुका है, कहीं कहीं पर ये लास्ट रह गया था, इसको भी अभी फटाफट से हम लोग यहाँ से हटाते हैं। अभी भी रह रहा है क्या? ओह वेट, पीछे भी यहाँ पे बहुत सारा पड़ा हुआ है, ये भी सारा हटाते हैं। ओके गाइस तो फाइनली टास्क हो गया कंप्लीट। जितना भी हे स्टैक्स था वो सारा का सारा मैंने ला के बाहर कर दिया है। अब मुझे क्या करना है, restore the warehouse from the main PC tab.
मेन पीसी, अच्छा मेन पीसी अपना उस जगह पर है, मेन अपनी गैस स्टेशन पे। बट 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 वेट, उसने मुझे बोला था कि हमेशा गैस स्टेशन के डोर क्लोज रखने हैं, मुझे बाहर निकलना होगा <laughs> वरना कट ही जाएंगे एक दिन। ऑल राइट, तो अभी मैं आ चुका हूँ यहाँ पे, और ये किसने ला के रखा है भाई? वैसे मैं नहीं रखा था ये। हम्म, तो फटाफट से अभी हम लोग इसे अपग्रेड करते हैं, मीन्स रीस्टोर करते हैं पूरा। ओ वाह, पूरा पीछे तो शेल्फ आगे सब कुछ साफ हो गया होगा ना। चल के एक बारी देख कर आऊं क्या। Order additional products for sale in the delivery. Oh wait, हमें कुछ एक्स्ट्रा प्रोडक्ट अभी मंगा लेने चाहिए। यहाँ पर काफी सारी चीजें, सॉफ्ट ड्रिंक्स वगैरह सब कुछ ले लेते हैं भाई, जितने अपने पास पैसे हैं उस हिसाब से। यार ये ना सच्ची में बहुत ज्यादा महंगी है, अगर थर्टी खरीदूंगा तो। ये मैंने ले लिया। आ, थोड़ी सी ये जूस बहुत हो गए, स्नैक्स परचेज कर लेते हैं थोड़े से क्रिस्प पे। ओके, बाकी एक ये ले लेते हैं। बस आप इतना भिजवा दो, बहुत है, बाकी बाद में बेचेंगे। ये अपने कार्ट में फटाफट से इसे हम लोग ऑर्डर कर देते हैं। गाइस वेट, एक प्रॉब्लम होगी, अपने पास इतने पैसे हैं नहीं, तो सामान थोड़ा सा कम करके ऑर्डर करते हैं। हम्म, यहाँ पर एक ये खरीद लेते हैं, ट्रॉपिकोलो मिस्टर बर्टन खरीद लेते हैं। और कुछ स्नैक्स में देखूँ तो ये कुछ चिप्स ले लेते हैं, थोड़े लेज टाइप लग रहे हैं, ये भी परचेस कर लेता हूँ। बस इतना सामान बहुत है, आप भिजवा दो। इनसफिशिएंट फंड्स टू डिलीवरी, अपने पास पैसा नहीं है, मेरे पास सिर्फ और सिर्फ टेन डॉलर्स हैं। सॉरी मैंने अभी अभी रुक जाओ मैं आता हूँ यार, थोड़ी देर के लिए गैस स्टेशन ओपन करना पड़ेगा। मैं गैस स्टेशन बंद करके काम करने में लगा हुआ हूँ, तो उस तरीके से क्या हो रहा है ना, पैसा बस लगे जा रहा है बट आ नहीं रहा, तो भी मुझे इसे ओपन करना पड़ेगा ताकि थोड़ी थोड़ी देर पे कस्टमर आए। दो तीन कस्टमर भी आ जाएंगे ना तो अपने तीन सौ छः सौ डॉलर्स तो प्यार से बन जाएंगे। जब तक कोई कस्टमर आता है तब तक मैं यहाँ पर सफाई कर देता हूँ यार, कुछ तो सही रहेगा। राइट साइड में भी बहुत ज़्यादा गंद गिरा पड़ा है, ये भी उठा कर डालो सारा। Guys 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 gas station पे कस्टमर आ चुके हैं, कूड़ा वूड़ा बाद में साफ करेंगे, अभी जल्दी से हम लोग अंदर चलते हैं। सामने से एक मैडम आ रही है। हेलो, कुछ सामान लेना है आपको? आप तो शायद पहले भी आए थे ना, पता नहीं वही है, देखने में वैसे है। ओ police officer, wait wait wait, फटाफट से लगा फिर रुक जाओ रुक जाओ पहले, अच्छा बाहर आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं। हाँ सेफ्टी, वो तेरी दो दो पुलिस वालों की गाड़ी आ रही है, किसी चोर वोर को चेस करके आ रहे हो क्या सर? फटाफट से अभी इसकी गाड़ी में फ्यूल, अबे यार Sorry गलती से कम डाल दिया।
I shouldn't have said anything.
Let's go. अच्छा ये तो पुलिस वाला अपनी गाड़ी पार्क करने आया है। बाय सर, टेक केयर। अभी यहाँ पर इसे, इसने कुछ सामान खरीदा, लिया आओ भाई, हज़ार दो हज़ार का सामान लिया है ना यार, मुझे अपना अपग्रेड करना है। रुक जाओ अभी देखते हैं इसने क्या क्या परचेस करा है। हाँ इसने पांच ही प्रोडक्ट खरीदे हैं, ठीक है। फटाफट से अभी हमें इसे स्कैन करना है, यहाँ पे डालना है, स्कैन डला। भाई मैं बहुत ज़्यादा फास्ट हो गया हूँ इस काम में। <laughs> वेट, ऑल राइट, फोर्टीन डॉलर ही मुझे कितना कम सामान इसने लिया है, इतने सारे चिप्स वगैरह नहीं यार, अपने पास ना सामान है भी बहुत कम, तभी तो हम लोग खरीदेंगे तभी तो आएगा। फोर्टी सिक्स डॉलर्स हैं, आओ यार जल्दी जल्दी आओ। ओ तेरी भाई तीन तीन लोग आए हैं, पुलिस ऑफिसर भी आ रहा है भाई। वेट, अंदर दो दो पुलिस ऑफिसर अपने शॉप पे। कुछ सामान खरीदो अंकल, बढ़िया सा सब कुछ खरीद दो। अबे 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 क्या माचिस की डब्बी खरीदी है क्या? एक ऊपर से तो कुछ पड़ा ही नहीं था, उठा के ले आए। हाँ रुक जाओ मैं चेक करता हूँ आपने क्या खरीदा। अंकल जी इन्होंने तीन चीज़ें खरीदी है, ठीक है। फटाफट से स्कैन और कंप्लीट।
Awesome.
All right thank you sir, दोबारा आना। बाकी वो भाई साहब जी ने यहाँ पर कूड़ा फेंका है, मैं एकदम काम अपनी ड्यूटी को लेकर फुल सीरियस, लगे हाथ कूड़ा साफ होगा भाई। रुक जाओ, कूड़ा फेंक के भी आ जाता हूँ मैं पीछे। ये इसके अंदर डाल दिया मैंने। बाकी यहाँ पर रुक जाओ सर, मैं स्कैन कर रहा हूँ दो मिनट। हाँ जी आप बताओ क्या लिया आपने? ओ तेरी दस प्रोडक्ट खरीदे हैं भाई, ये अमीर कर देगा भाई, ये पुलिस वाला अमीर बना के जाएगा मेरे को लग रहा है आज के दिन ही। ऑल राइट, तो ट्वेंटी दस सामान खरीदा तूने, सस्ता सस्ता खरीदा, ठीक है कोई बात नहीं।
How much do I owe you?
ओ गाड़ी आई, फ्यूल भरो। ओ, ओ wait,
You want me to pay full price for this?
thank you. अभी मेरे पास 146 डॉलर्स हो चुके हैं भाई। ये देख रहे हो थोड़ी सी देर में इतना सारा पैसा आ गया। अभी मैं यहाँ से सामान ले सकता हूँ। तो मुझे ना कुछ अच्छे प्रोडक्ट खरीदने हैं, जैसे कि ये ग्रीन, पता नहीं इस ग्रीन और रेड का क्या मतलब है, मुझे ना पहले एक बार पता करना चाहिए। यहाँ पे products delivery, if you have several different brands of products on shelves the customer will buy more things. Okay, हमारे पास जितना ज़्यादा अलग अलग ब्रांड का आइटम होगा तो कस्टमर उतना ज़्यादा खरीदेगा। Price change every day at midnight, रात को प्राइस चेंज होते हैं। Green arrows indicate a bargain price, red mean the price is less. ठीक है मैं समझ गया, जिस जो चीज़ें सस्ती चल रही है ना वो हमें परचेज करनी है। जैसे इन सब के रेट खाली पीली बढ़े हुए हैं तो ये एक परचेज करते हैं, ये करते हैं, ये करते हैं। भाई रुक जाओ, कितने का सामान हो गया मेरे को पता करना है यहाँ से। वन फिफ्टी हो चुके हैं भाई, मेरे पास अभी इतना पैसा नहीं है। ये सब हटाओ, ये सिक्सटी सेवन के है ना, थोड़े बहुत स्नैक्स भी होने चाहिए, जैसे कि अपने पास ये चिप्स हो गए, थोड़े से पॉपकॉर्न फिफ्टी एट। यार पैसा है नहीं इतना, रुक जाओ, मेरे को ड्रिंक्स थोड़ी, मैं स्नैक्स ना कम ही लेता हूँ, यही वाले ले लेते हैं, ठीक है। अभी हो जाएगा, अभी भी नहीं हो पाएगा। हाँ तो ये सारे आ, सामान मैं ले सकता हूँ। लेट्स गो, टास्क कंप्लीट हो चुका है। अभी मुझे यहाँ से चल कर देखना चाहिए आखिरकार कितना सामान। ओ वाह, आपको क्या खरीदना है बताओ। आ, सिर्फ और सिर्फ आठ प्रोडक्ट, तो इन दीदी जी को भी भैया आठ प्रोडक्ट चाहिए, मतलब ये जो सामान है तो फटाफट से स्कैन करके बेचते हैं। ऑल राइट, सब कुछ स्कैन करते हैं, ट्वेंटी वन डॉलर्स मिल गए, थैंक यू सो मच. अभी मेरे को पैसे मिल गए और बाकी जो प्रोडक्ट्स मैंने मंगाए थे वो यहाँ पर, अच्छा गाड़ी के थ्रू आ रहे हैं भाई, वो देखो वो सामने से गाड़ी लेकर आ रहे हैं भाई, बहुत ज़्यादा सही है यार। मेरे को अभी लग रहा है कुछ बंदे भी रखने पड़ेंगे काम करने के लिए, क्योंकि अभी हर थोड़ी देर में बंदे आते जा रहे हैं और मैं अकेले हैंडल नहीं कर पा रहा हूँ यार, इतना सब कुछ बहुत ज़्यादा बिजी सी हो रही है लाइफ।
I was worried we'd be stranded.
देखो गाइस, अभी तो अपने पास सिर्फ और सिर्फ दो टाइप के बिजनेस है और उसमें भी मैं कस्टमर्स को वेट करवा रहा हूँ। बट अगर जैसे अभी कार वॉश ओपन होता है, वेयर हाउस में भी शायद से कुछ ना कुछ बढ़िया होना है, तो तो फिर बहुत ज़्यादा टाइम खराब होगा। बाकी यहाँ पर वो गाड़ी आ चुकी है, वो देखो, वो देखो सप्लाई सिक्स सिक्स, जल्दी ले आओ इधर है इधर। अबे वहाँ कहाँ ले जा रहा है? ये कौन सा वाला ट्रक आया मुझे समझ नहीं आ रहा। हाँ ये देखो इसमें सप्लाई आई है, रुक जा, मैं मैं खोल रहा हूँ सर, दो, दो मिनट रुक जाओ। अबे मारूँगा कान पे, रुक ही नहीं रहा।
वो कितनी तेज होन बचा, खोल रहा हूँ भाई, ये ले ले अंदर। हाँ नहीं तो दो मिनट का भी वेट नहीं हो रहा इससे। और कौन आया बे? अच्छा गेट अपने आप बंद हुआ है, ठीक है। ये देख रहे हो मेरे को तीन मेल आई है और वेयर हाउस पे अच्छा ये बंदा है, बाकी अभी अपनी गैस स्टेशन पे कोई वेट नहीं कर रहा। सर सारा सामान उतरवा दो यार, वहाँ पर रखवा देते तो ज़्यादा बढ़िया रहता। बाकी इधर भी बहुत सारा कूड़ा है, ये फटाफट से मुझे भरना है इसके अंदर। आप सामान भर रहे हो, मैं क्या करूं? शायद मुझे खुद ही सामान निकालना है क्या इस ट्रक में से? ओ ये खुद नहीं करेगा। अभी ना मुझे सारा का सारा सामान उठा के शायद से इन शेल्फ्स में रखवा देना है। लेट्स गो. भाई कितने सारे डब्बे आए हैं भाई, वहाँ से तो छः डब्बे उठाए थे मैंने, यहाँ कुछ ज़्यादा हो गए। बाकी यहाँ पर ये जो फालतू के प्लैंक वगैरह ऐसे हटाते हैं, इसको क्या मैं इसमें डाल सकता हूँ क्या? अरे अरे आराम से भाई, नहीं मुझे इसे यहीं पर डालना होगा। उन्होंने मुझे कहा था कि सामान चोरी हो सकता है, इसलिए हमेशा वेयर हाउस का गेट बंद करना। फटाफट से इसे बंद कर लेते हैं। भाई सही में बहुत ज़्यादा मजा आ रहा है यार इस गेम को खेलने में। अब ना मैं लगा पड़ा हूँ, कब से खेले जा रहा हूँ ये। हाँ भाई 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 रुक जाओ, बहुत सारे कस्टमर खड़े हुए हैं अंदर, दो दो लाइनें लग रही है भाई, रुक जाओ। पहले फ्यूल भरेंगे, अपना मेन काम फ्यूल भरना है भाई सब जी, लेट नहीं होने चाहिए। हाँ बस जाओ, अब आपका काम है, फटाफट से लाओ भाई। क्या क्या सामान खरीदा? कम हुआ बहुत मारूंगा। बे यार दो चीजें खरीदी है। ये हो गई स्कैन, चल निकल, ये भी स्कैन, चल निकल फटाफट से। हाँ जी आपका क्या है, चेक कराओ। इसने छह प्रोडक्ट्स खरीदे हैं, ठीक है, सारे स्कैन करते हैं जल्दी जल्दी। अब कुछ तो उधर अटक गया, रुक जाओ मैं तिरछा मुंह करके ला सकता हूँ। सॉरी, अरे यार मैंने गलती से ना वो जो डिब्बी थी वो नीचे गिरा दी यार, और अभी ये नाराज होके चली गई है। अच्छा अच्छा ना, अब भाई बहुत कस्टमर आ रहे हैं, जा ऐसे की तैसी। गलती से गिरी थी अभी जान मुझको थोड़ी फेंकी है भाई, सफाई करनी है बाकी मुझे अभी। बाकी गाइस अभी ना मुझे एक काम और करना है कि जो सामान अपने वेयर हाउस में आया है ना वो मुझे सारा का सारा इन शेल्फ्स में रिफिल करना है। अभी ये मछली कौन फेंक के चला गया, वो भी जिंदा। अबे हेलो, क्या चल रहा है भाई अपने गैस स्टेशन में? मैं इसको बेच सकता हूँ क्या? पता नहीं, इसको कूड़े में डालो। खैर मैं, क्योंकि मेरे को नहीं लगता मैं इसे बेच पाऊंगा। बाकी हाँ मैं इसे रिफिल कैसे कर सकता हूँ? Press F to pick up. Okay अगर मुझे इसकी पोजीशन चेंज करनी हो, कहीं और रखना हो तो कोई बड़ी चीज़ नहीं है, मैं उसे कभी भी ऐसे उठाकर यहाँ पर रख सकता हूँ। वैसे हाँ वो वहाँ जगह ख़राब कर रहे थे, मुझे इसको यहाँ पर रख देना है। यहाँ थोड़ा ये बढ़िया सा भी लग रहा है, पर जो सामान था वो इसके अंदर कैसे आएगा मुझे ये नहीं समझ आ रहा। प्लेस, ओ अच्छा इस तरीके से रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं पाँच पीस प्लेस कर देता हूँ। बाकी यहाँ पर इस वाले के भी पाँच पीस प्लेस कर दिए। आ, ये हो गया चिप्स, इसके अंदर भी थोड़े बहुत चिप्स मेरे को रखवाने हैं कुछ इस तरीके से। पांच सारे प्लेस कर देते हैं ना, अभी बहुत है। आ, बाकी जो ड्रिंक्स है मैं उस वाले में रखूंगा क्योंकि दोनों भरे रहने चाहिए, बढ़िया लगेगा। प्लेस ऑल, प्लेस ऑल, बस एकदम परफेक्ट है। तो ये अपना चिप्स वाला पार्ट है, ये अपना ड्रिंक वाला पार्ट है, ठीक है। बाकी आंटी आ गई ना वापस घूम के, ये भी चली गई थी अकड़ के, नहीं मिला ना आगे वाली दुकान पे, अब मैं बेचूंगा। <laughs> अरे अरे इसकी ऐसी की तैसी मशीन खराब हो गई क्या? ये देखो चल ही नहीं रही, मशीन खराब हो गई है क्या भाई? हेलो, ओ अगर हम इसे ऐसे साफ नहीं करेंगे तो ये खराब हो जाती है थोड़े टाइम में। बाकी ठीक है, अभी फटाफट से इसे स्कैन करके कंप्लीट करते हैं। ऑल राइट, सिर्फ और सिर्फ एट डॉलर्स का सामान मिला है हमें, ठीक है। यहाँ पर एक भाई साहब जी हो रहे हैं। मैं यार सारा कूड़ा इसी में डाल दो तुम आज। ला भाई ये भी उठाऊँ मैं जल्दी से, ये भी लाओ।
भाई इतना ज़्यादा कूड़ा फेंकते हैं ना ये लोग कसम से। अब ये सारा का सारा कूड़ा उठा उठा के मुझे इसके अंदर भी फेंकना होगा। हम्म ओके तो कूड़ा मैंने फेंक दिया, दो दो कस्टमर और आ चुके हैं, मैं सामान दे रहा हूँ वेट। जब हम सफाई करते हैं तो मशीन ना गाइस और फास्ट हो जाती है, एकदम पूरा रियल वाला हिसाब चल रहा है इसमें। Let's go, सारा सामान स्कैन होगा, बहुत फास्ट है ना। हाँ भाई फटाफट से निकल ले, मेरे को कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, जितना भी सामान मैं मंगाता हूँ थोड़ी सी देर में ही सारा का सारा बिक जाता है। बट हाँ टेंशन लेने वाली बात थोड़ी सी इसलिए है क्योंकि सफाई बहुत करनी पड़ती है यार। पर ये फेंका और अंदर गया भाई सीधा, वाह बहुत दूर से फेंका, हाई स्कोर बना इस बारे। हाँ सर दे रहा हूँ, फ्यूल दे रहा हूँ। वह हॉर्न कौन मार रहा है?
That's it?
खैर गाइस अभी ना मैंने बहुत ज़्यादा काम कर लिया है, अभी शायद से मुझे अपने गैस स्टेशन को बंद कर देना चाहिए क्योंकि भाई मैं नहीं हैंडल कर पा रहा इतने सारे कस्टमर्स एक बार में। फ़ोन आ रहा है किसी का, रुक जाओ मैं चेक करता हूँ, उस अंकल का ही तो नहीं है।
I see you're putting hard work into keeping your station running again, kid.
yes sir मैं दिन रात सो नहीं रहा हूँ, बस काम करने में लगा हुआ हूँ, But अभी मेरे बस की नहीं है, मैं इसे बंद करने जा रहा हूँ फटाफट से।
Good, good. I wouldn't have I just wanted to remind you I'm not the only one judging your performance.
वो कुछ इंपॉर्टेंट ही बता रहा है। yes अच्छा
Sure, your uncle knows better how to keep a business going and wants to see you flourish.
Okay
But my approval only goes so far.
O, O, guys अभी ना मेरी इससे बात हो चुकी है और इसने मेरे से कोई तो शायद इलीगल काम करने के लिए बोला है। मैं सुन नहीं रहा था यार इसकी, मैं अपना साफ सफाई करने में लगा हुआ था क्योंकि यार यहाँ ना सच्ची में धीरे धीरे करके बहुत ज़्यादा गंदगी हो जा रही है। अगर मैं अपने एम्प्लॉय रख लूँगा जो सफाई भी करे और कोई सबके काम बढ़ जाएंगे तो बहुत ज़्यादा बढ़िया रहेगा। शायद से इस गेम में वो चीज़ भी ज़रूर होगी। बाकी हाँ अभी मुझे क्या करना चाहिए, पार्किंग लॉट मैं थोड़ा बड़े वाला परचेस कर सकता हूँ। ठीक है मैंने सफाई पूरी कर दी थी, थ्री नाइन्टी नाइन डॉलर का है, बट मेरे पास टू हंड्रेड है, सॉरी मैं नहीं परचेस कर सकता। और खैर अभी मुझे परचेस करना भी नहीं है क्योंकि अभी बहुत सारा काम वैसे भी पेंडिंग पड़ा है, यहाँ पर पेंट वगैरह करना है। अभी फ्यूल भी मेरा खत्म होने वाला होगा तो मुझे ना अभी डिलीवरीज मंगानी है। सबसे पहले फ्यूल सप्लाई हैंड, वो बच्चा आ गया पिटेगा अभी। हंड्रेड डॉलर का फ्यूल मंगवाया, कूड़े वाली गाड़ी भी मंगवा लेता हूँ लगे हाथ। गार्बेज कलेक्शन से भी गाड़ी मैंने मंगवा लिया, सारा का सारा कूड़ा वो यहाँ से उठा के ले जाएगा। और वो बच्चा कहाँ है शरारती, भाग के गया, ये रहा। ओए पंगे मत लियो। अबे यार इसको कोई तोड़ ही नहीं है क्या? गाइस मुझे कमेंट में जाकर जरूर बताना, ये हरकतें करता रहता है यार फालतू की। रुक जाओ मैं यहाँ पे थोड़ी सफाई कर देता हूँ। अपना नाम लिख कर गया वो शायद से किंग डैनिस, पता नहीं क्या ही सीन है। अब कूड़े वाली गाड़ी आ ही रही है तो वो सारा का सारा कूड़ा एक बार में ही ले जाएगी, तो मैं फटाफट से ना उसके लिए थोड़ा सा काम बढ़ा देता हूँ, मतलब कूड़ा बहुत सारा इकट्ठा कर लेता हूँ मैं, ये सब कुछ उठा के डालो ताकि एक ही बार में चले जाए। हम्म तो दोनों गाड़ियाँ एक साथ आ गई है, फ्यूल वाला भी पहुंच गया और कूड़े वाला भी पहुंच गया, शायद एक ही जगह से दोनों एक साथ निकले थे। बाकी यहाँ पर मुझे और कूड़ा तो नज़र नहीं आ रहा है। आ, अंदर की तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। Wait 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 sir sir मैं चला रहा हूँ, दो मिनट वेट कर ले तू, ये हमेशा प्रॉब्लम करता है। ओके तो फ्यूल वाले ने फ्यूल भर दिया है और मैं क्या कर रहा हूँ कि सारा का सारा कूड़ा उठा के इसमें डाले जा रहा हूँ। चलो भाई फ्यूल वाले ने अपनी गाड़ी स्टार्ट कर ली, वो तो इसे लेकर जा रहा है और मैं इसके लिए बहुत सारा कूड़ा इकट्ठा कर रहा हूँ। इसकी गाड़ी ऑलरेडी भरी हुई है भाई, ले भाई आज तू सब ले जा। तो इसने भी शायद से कूड़ा भरना स्टार्ट कर लिया है और सारे के सारे कैन, अबे यार ये हमेशा थोड़ा बहुत छोड़ के चले जाता है। ठीक है चलो कोई बात नहीं, आज मैं इसे तंग नहीं करूंगा। लास्ट टाइम मैंने इसे मारा था और ये जा ही नहीं रहा था फिर घर। ठीक है, तो अभी दोनों लोग जा चुके हैं। मुझे कुछ मेल आई है जो कि मुझे पढ़नी है, बाकी मैं यहाँ पे पेंट नहीं करने वाला वरना वो बच्चा फिर से आके इसे ख़राब करेगा। ठीक है, तो अपना गैस स्टेशन से बहुत ज़्यादा अर्निंग स्टार्ट हो गई है, लेकिन पता है दिक्कत क्या आ रही है कि मुझे बहुत ज़्यादा काम भी करना पड़ रहा है भाई। थोड़ी देर मुझे अपना सामान भी रिफिल करना है, फ्यूल भी भरना है, तो सफाई भी करते जानी है, बहुत ज़्यादा काम आ रहा है भाई इस चीज़ में। तो आप लोग मुझे कमेंट में जाके जरूर बताना कि क्या मुझे इस गैस स्टेशन में एक नया एम्प्लॉय रखना चाहिए या फिर अकेले ही पूरा का पूरा कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि अगर मैं एम्प्लॉय रखूंगा तो मुझे उसे भी सैलरी देनी पड़ेगी। बाकी ठीक है यार, तो काम भी तो आसान हो जाएगा और पूरे दिन हम लोग अपनी गैस स्टेशन को चालू रख सकते हैं। वो सबकी गाड़ी में फ्यूल भरते रहेगा, हम बैठ के आराम से पैसा कमाएंगे। <laughs> ऐसा नहीं है। तो चलो गाइस, आज के इस वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से इस वीडियो को जाके लाइक कर देना। इस वीडियो पर एम करते हैं सिक्स लाख लाइक के लिए, तो जिसने लाइक नहीं करा फटाफट से लाइक कर दो। जो भी चैनल पर चैनल Subscribe कर देना। बाकी यार आज के इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।